हेलो जी, गुड इवनिंग, नमस्कार, जय राम जी की। और गर्मा गर्म ब्रेड पकौड़ों के साथ में आज का जो वीडियो है वो स्टार्ट हो रहा है। हम लोग निकले थे सुबह मार्केट दुकान के सिलसिले में ही, और वहाँ पर ये ब्रेड पकौड़े बन रहे थे। यहीं पर हमें कुछ पूछताछ करनी थी, तो मैंने ये छोटी सी क्लिप यहाँ पर निकाल ली थी। हाँ। के करा घर जाए के जाओ एक एक ब्रेड पकौड़ो लेके आओ, मेरे खातर तो ले दो।
ठीक है।
वो तो ना उठे तापन तो हलवाई।
मैंने ले ही आता अब।
मेरी जेब में के पैसा था तो बैठ खावांगे।
पैसा तो देना आ रहे तो बड़े।
और बैठ खावांगे दोनों जना, तुमने खाना तो खा लिया, मैं तो खाऊँगा।
ब्रेड पकौड़ो।
ब्रेड पकौड़ा। तो जी जो लोग चिड़ावा से हैं वो समझ जाएँगे मैं कौन सी जगह पर बैठी हुई हूँ। आज ये वाली दुकान है ना चिड़ावा की, वैसे सबसे फेमस दुकानों में से ये दुकान है। और ये कौन सा चौक है आप लोग बता देना यार, मुझे कंफर्म याद नहीं आ रहा। मैंने पाँच मिनट तक वीडियो को बीच में रोक करके एडिटिंग को फिर सोचा है इसका नाम कौन सा था। विवेकानंद सर्किल बोलते हैं शायद तक इसको, बाकी आप लोग बताना, मुझे तो इतना ही याद आ रहा है। और आप लोग जो भी चिड़ावा से है ना वो जान गए होंगे कौन सी जगह है ये। मैंने थोड़ा सा आजू बाजू का एरिया है ना वो शूट किया है। और जिस दुकान के बाहर बैठे हैं उस दुकान पर मोस्टली जब भी आते हैं ना तो इतना हमेशा ही मतलब ऐसा ही होता है कि उसमें बहुत भयंकर भीड़ होती है, यहाँ बैठने के लिए बिल्कुल जगह नहीं होती। लेकिन आज वो दुकान बंद थी, पता नहीं किस कारणवश बंद थी। तो मैं यहाँ पर बैठी हुई थी और शर्मा जी बाइक लगाकर कहीं किसी दुकान के सिलसिले में इधर उधर पूछताछ करने गए थे। तो अब वो आएंगे ना, उसके बाद में आगे का जो हम लोग क्या करने वाले हैं, दिन में कहाँ जाने वाले हैं, वो सारी चीज़ें हम दोनों बैठ कर डिस्कस करेंगे। क्योंकि जिस चीज़ के लिए निकले थे ना वो तो एक बार के लिए समझो हो नहीं पाएगी। और उसी के चक्कर में हम लोग ग्यारह बजे निकल लिए थे घर से, ग्यारह बजे से पहले ही निकल लिए थे। और आजकल शेड्यूल पूरा मार्केट मतलब ऐसा हो रखा है बिजी कि पूरा दिन मार्केट में ही निकलता है, इधर उधर धक्के खाते हुए पूरे दिन चक्कर काटते रहते हैं। लेकिन भगवान जो है ना वो ज़रूर इस चीज़ का हमें फल देंगे, मुझे इस चीज़ का पूरा विश्वास है। और यहाँ पर भूख लगी हुई थी बहुत ज़ोर से, क्योंकि हमने आज नाश्ता भी नहीं किया था। तो यहाँ आने के बाद में फिर मैंने वो देखे थे ना थोड़ी देर पहले ब्रेड पकौड़े, मैंने बोला शर्मा जी को ले आओ मेरे लिए। तो तो मेरे लिए लेने गए थे ना, तो खुद के लिए मिर्ची बड़ा लेकर आए। किस किस के मुंह में पानी आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। जो लोग हमारे बीकानेर साइड से है ना वो लोग तो बहुत खाते हैं, बीकानेर में मिर्ची बड़ा बहुत ज़्यादा बनता है। और यहाँ पर मुझे क्लिप शूट करनी थी, मैं आप लोगों ने देखा होगा मेरे वीडियोज़ में मार्केट बहुत कम कैप्चर होती है, लेकिन आज है ना दोनों बैठे थे और ऐसा ही था कि इस टाइम जब बैठे थे ना कई दिन की थकान के बाद सुकून के साथ इस दुकान के बाहर हम दोनों बैठे हैं, ठीक है। मार्केट जाते हैं इधर उधर सब जगह मतलब जितना हो सकता है ना उतना कवर करने की कोशिश करते हैं कि कहीं ना कहीं तो दुकान अच्छी मिल ही जाएगी। तो मार्केट ज़्यादातर हमने छान मारा, उसके बाद में आज थकने के बाद में सुकून वाला जो रेस्ट होता है ना वो अभी थोड़ी देर के लिए मिला था। तो फिर मेरे याद आया कि चलो थोड़ा क्लिप बनाते हैं। तो मैंने एक बाइक खड़ी थी, बाइक के पास में मोबाइल खड़ा किया और बैठ गए दोनों अपना कच ये मिर्ची, एक तो मिर्ची बड़ा था और एक ब्रेड पकौड़ा, दोनों अपना अपना खाने के लिए। और शर्मा जी पता है मेरे को क्या कह रहे थे, कह रहे ब्रेड पकौड़ा क्या होता है? मैंने कहा क्यों आपने आप अभी तक नहीं खाया? कह रहे नहीं मैंने आज तक खाकर नहीं देखा। मेरे वाले इसमें से मैंने एक पीस दिया तो कह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा ऑयली है, रहने दे, मैं नहीं खाऊंगा। तो यहाँ पर उसके बाद में हम लोग आ गए थे, भैया का चश्मा जो है ना वो लेकर जाना था इनको गाँव। ये जब भी जाएंगे ना रक्षाबंधन पे जाएंगे तब ले जाएंगे, तो मैं भी जाऊँगी ऐसा नहीं है, लेकिन इनके पास फ़ोन आया था तो बस वो चश्मा बनवाने के लिए आए थे। और चश्मा हमारी साइड में वैसे उन्होंने बनवा लिया था लेकिन अच्छा नहीं बना था, तो यहाँ पर ये देकर आ चुके हैं। और आगे अगर दुकान करेंगे तो टाइम कम मिलेगा, तो ये सोच करके, और वैसे भी हम लोगों का डिसाइड हो चुका है कि दुकान, आज काफ़ी कमेंट्स भी आए थे कि दुकान हो ना हो आप पहले सामान ले आओ, मतलब दुकान में डिले हो जाएगा पाँच दिन का दस दिन का, कोई बड़ी बात नहीं है, मिले तो घी, और नहीं मिलेगी तो मेरे घर में जो दुकान है मैं तब तक उसमें रख लूँगी, एक बार सामान तो लाएँ। तो फिर मैं सैटरडे मंडे तक हमारा मंडे को मतलब मार्केट चले जाएंगे हम सदर मार्केट, तो बाद में टाइम नहीं मिलेगा ये सोच करके फिर हम दोनों आज ही आ गए थे चश्मे के लिए कि रक्षाबंधन पे जाना होगा ना, या फिर उससे पहले आप बच्चों को छोड़ने भी तो जाएंगे, सदर बाज़ार जाएंगे जब, तो उस टाइम पर हम लोग ये चश्मा घर पे ले जाएंगे। तो यहाँ पर आ चुके थे ये चश्मा लेने के बाद में, फिर सोचे कि चलो निकलते हैं, एक कॉम्प्लेक्स में और जाना है। वहाँ पर हम लोगों ने पहले भी एक दुकान देखी हुई है और वहीं पर जा कर के और थोड़ी सी कुछ वो होते हैं ना, कुछ बातें रह गई थी, वो बातें कंफर्म करनी थी, तो वहाँ गए थे। तो वहीं पर ये जो एक दुकान उन्होंने कर रखी है कंगन की, ये बहन यहाँ बैठती हैं, कंगन का कंगन का इनका वो होता है ना काम है, और उसी के साथ साथ में इन्होंने इयररिंग्स वगैरह लगा रखे हैं। तो इन्हीं की दुकान में मैंने ये छोटी सी क्लिप निकाली थी। और इनकी ये दुकान अगर हमारी इन फ्यूचर यहाँ पर दुकान होती है ना तो ये हमारी पड़ोसी होंगे, ठीक है। इनका ये कंगन का है और काफ़ी अच्छे अच्छे कंगन थे, लाख की चूड़ियाँ भी थी और वो भी थे, क्या बोलते हैं, सीप वाले चूड़े भी थे। बहुत अच्छा सामान इनका था यहाँ पे। और ये कॉम्प्लेक्स अगर मैं बताऊँ तो ये विधाता कॉम्प्लेक्स है, जिनको नहीं पता उनको बताऊँ तो तो ये विधाता कॉम्प्लेक्स है और इसी में हम लोगों ने भी देखी है दुकानें। देखते हैं अब क्या होता है, वो एक दो दिन में आप लोगों को कंफर्म हो जाएगा, दिखा बता दूंगी मैं। अब ज़्यादा टाइम नहीं है, शायद तक है सैटरडे तक आप लोगों को कंफर्म पता चल जाएगा। और पता है, इनको देख करके मैं सोच रही थी कि आने वाले समय में मैं भी इस तरीके से मेरी एक शॉप होगी, जिसमें मैं भी इस तरीके से बैठूँगी काम सारा ख़त्म करके। आप सबको पता है कि घर में एक हाउसवाइफ रहती है, उसका पूरे दिन काम ख़त्म नहीं होता। वैसे दुकान में बैठने के लिए नहीं जा रही, भगवान करे ऐसा हो कि कस्टमर आए, बैठने का मौका ही ना मिले। लेकिन दुकान में बैठना मतलब इस तरीके, दुकान के अंदर काम करना, मेरी तरफ़ से मैं ये बता रही हूँ। और ये वाला शॉपिंग कॉम्प्लेक्स है ना, इसी में हमने, मैंने यही है विधाता कॉम्प्लेक्स, इसी में मैंने ये जो दुकान है ना, इसके साइड वाली दुकान मैंने देखी है, ये जो सामने दिख रही है ना, इसके साइड वाली। तो आप लोग बताना कैसा रहेगा। और जो चिड़ावा से ऑडियंस है, वो ज़रूर कमेंट करके बताना कि विधाता कॉम्प्लेक्स में वो जाते हैं क्या शॉपिंग करने के लिए, कैसी यहाँ की मार्केट रहेगी। थोड़ा सा मतलब आप लोग गाइड करोगे ना तो मुझे पता चलेगा कि इस कॉम्प्लेक्स में मेरे कैसा फ्यूचर रहने वाला है। तो जी शाम के बज गए छः और एक बार फिर से सवारी चली, चेक करने कुछ मिल जाए तो।
अब नहीं है। कुछ मिल जाए तो?
दूध लेने चाली बन, दूध लेने चाली। तो ये देख लो, मिल लो मेरी दोस्त से, हम आजकल बिज़ी हो गए।
देसी शेखावाटी मंच।
देसी शेखावाटी मंच, उस चैनल पे काम कर रही है। हाई कर दो।
हाय गाइस कैसे हो सब लोग? मस्त हो मज़े में रहना।
वैसे बढ़िया बना रहे हो आप शॉर्ट्स वगैरह।
चैन, चैनल का नाम बताओ अपने का।
आप ही बता दो।
बताओ ना आप।
ये मेरी फ्रेंड ही बता देगी आपको। हम दोनों आएँगे भी जल्दी एक साथ।
देश हाँ देसी शेखावाटी मंच है चैनल का नाम।
एक दो कमेंट आ रहे होगी थे तो रेनू की फ्रेंड हो नानक कहीं बना रहे हो।
है?
अच्छा।
आया है कि कमेंट? तो पहुँच गया फिर तो पब्लिक का है ना?
एक दो आ रहे हैं दो कमेंट ही शायद।
हम्म।
हम होगा अभी तबीयत खराब चल रही है अभी आएँगे साथ में।
दुकान का चक्कर में आन रहा हाँ दिखा मिल जाए तो।
मिली को नहीं।
तो जी उसके बाद आ गए थे यहाँ पर मेन जो रोड है ना उसके ऊपर। और ये मेन हमारे मार्केट की मेन रोड है मतलब कबूतर खाने वाली रोड है ये, जो लोग चिड़ावा से है ना वो जानते होंगे। तो इस पर भी हम लोगों ने ये वाली दुकान देखी है। और सबसे ज़्यादा जो होता है ना कि ये हो रहा था कि इसी रोड पे दुकान मिल जाए तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि ये मेन रोड है यहाँ पर पूरे दिन आवागमन रहता है पब्लिक का। कॉम्प्लेक्स के अंदर फिर भी लोग कम जाते हैं, लेकिन ये मेन रोड है ना, यहाँ तो पूरे दिन आते जाते रहते हैं। तो ज़ाहिर सी बात है, जब पूरे दिन आवागमन होगा तो कस्टमर भी आए हींगे। यही सोच कर हम लोग आए थे इसमें। और ऊपर से इसमें फर्नीचर, फुल फर्नीचर सेट है, तो फर्नीचर वाली भी कोई दिक्कत नहीं है, फर्नीचर ख़रीदना नहीं पड़ेगा, लेकिन इनका रेंट बहुत ज़्यादा है। अब वो रेंट पर बात अटकी हुई है, देखते हैं रेंट है इनका थोड़ा बहुत ये ठीक ठाक लगा लेंगे तो फिर वो है ना कि करते टाइम थोड़ा सा डर नहीं लगेगा, आप लोग भी समझते हो इस चीज़ को। तो ये वाली रोड है देखो, काफ़ी अच्छा यहाँ पर क्राउड आता है। और अभी फ़िलहाल अगर हम मार्केट में बातें कर रहे हैं तो लोग यही कह रहे हैं कि अभी दुकानदारी थोड़ी सी मंदी चल रही है, आने वाले समय में जैसे कि वो होते हैं ना नवरात्रि टाइम पर दुकानदारी थोड़ी सी ठीक ठाक होगी। तो बस मेरा ये था कि मैं रक्षाबंधन पर करूँ, लेकिन कर लेंगे वैसे अपन रक्षाबंधन पर ही करेंगे। देखा जाएगा जब तक नवरात्रि आएगी तब तक बैठे रहेंगे, फिर उसके बाद में तो चलो दुकानदारी का टाइम आ ही जाएगा। और जो दुकानदारी वाले फ़ील्ड से हैं वो लोग बताना कि ये वाली रोड मैंने अभी दिखाई ना, इस रोड पर ये दुकान होगी तो कैसा कुछ इसका फ्यूचर हो सकता है। और इसका किराया उन्होंने बताया है बारह तेरह हज़ार लगभग मतलब मिनिमम से मिनिमम, मैक्सिमम उन्होंने पंद्रह हज़ार बताया था, लेकिन हमारी तरफ़ से जैसे उन्होंने बारह तेरह हज़ार एक्सेप्ट किया है। तो आप लोग बताना कि इतना निकाल सकते हैं क्या इस दुकान से। तो यहाँ पर हम लोग आ गए थे इस साफ़े वाली दुकान में। तो यहाँ पर इनकी कुछ जानकारी थी तो थोड़ी देर बैठे थे, तब तक मतलब वेट किया था किसी का यहाँ बैठ कर के। ये आपस में बातें कर रहे थे, ये नैनी के पापा और वो भैया जिनके साथ में इनकी बै उठा बैठ है ना, इसलिए मैं यहाँ पर खड़े होकर मैं मेरी थोड़ी सी वीडियो बना रही थी। ये देखो मेरे बाबा श्याम यहाँ पर सामने दिख गए, मैंने थोड़ा सा वीडियो बना लिया इसमें। और ये वाली रोड है देखो, ये जो ऑडियंस चिड़ावा से बाहर से है ना उनको बताना चाहूँगी, ये रोड है, इस रोड पर वो दुकान हम लोग देख रहे हैं ना वो होगी। तो आप लोग अपना एक्सपीरियंस शेयर करना कि किस तरीके की दुकान आगे फ्यूचर में चल सकती है। देखो यार, हर बंदा सोचता है कि फ्यूचर कैसा होगा, थोड़ा सा तो आइडिया लगाता ही है, ऐसे ही तो कोई किसी भी जगह पे बैठता नहीं इन्वेस्ट करके। और आप लोग मेरे साथ हैं तो मैं आप लोगों से क्यों ना पूछूं, सबसे राय लेनी ज़रूरी है ना, तो आप लोग ज़रूर बताना। आज मैंने सुकून के साथ में सारा वीडियो बनाया क्योंकि मुझे जो मैंने पिछले दिनों नहीं किया तो उससे मुझे परेशानियां हुई, मुझे गाइड करने के लिए आप लोगों को थोड़ी सी हेल्प करनी पड़ेगी, ये ये मेरा हक भी बनता है। तो आप लोग मेरे को गाइड करना कि ये वाला रोड कैसा रहेगा। यहाँ तक तो यहाँ पर बहुत लेडीज आती हैं, लेकिन वो जो आगे दुकान मैंने देखी है ना, वहाँ जा कर के क्राउड थोड़ा कम हो जाता है। तो ये देखो यहाँ तक बहुत आती हैं। और जो विधाता कॉम्प्लेक्स मैंने बताया ना, वो यहीं पर एक गली में है, लेकिन कॉम्प्लेक्स के अंदर फिर भी भीड़ कम होती है। देखो यहाँ तक हम पहुँच गए ना, ये कितनी भीड़ भाड़ वाला एरिया है ना। तो आप लोग बताना, अपना एक्सपीरियंस शेयर करना, बाकी अपनी किस्मत है। तो चलो मिलूंगी एक नए व्लॉग के साथ में। Bye and take care, thanks for watching. Video को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।